नमस्कार दोस्तों, बहुत-बहुत स्वागत है आपका, आपके अपनी चानल अंजली नियूस कौर में, मैं हूँ आपकी वही अंजली जाने क्यों हमें आसू बहाना है आता जाने क्यों हाले दिल बताना नहीं आता क्यों साथी बिछट जाते हैं हमसे शायद हमें ही साथनी बहाना नहीं आता जी हाँ आपने सही सुना हम आज के डेली राशेफल की बात कर रहे हैं आज की दिन जिनका बर्जे है या फिर मैरे जनुवर्सरी है उनको मेरी और से धेट साले शुब काम नए और प्यार भरी बदाई हो तो चलिए शुरू करते हैं परिक्षा उन्ही की होती है जो उसके लायक होते हैं आशावादी लोग उलजी राहों में भी अपनी वंजिल तलाश कर ही लेते हैं एक सकरात्मक क्रिया करने के लिए तुम्हें एक सकरात्मक त्रिष्टी रखनी पड़ेगी, अपने सपनों को पूरा करने के जिद को बकड़ो, नहीं तो कोई और तुम्हें अपनी जिद को पूरा करने के लिए काम पर रखेगा, जिंदगी में पच्तावा करने से कुछ हास पच्छतावा करना छोड़ दीजिए बलकि कुछ ऐसा करो कि लोग आपको छोड़ कर पच्छताएं। जिसके आप हकदार हो वो नहीं जो आप चाहते हैं। बंद करो जो आपकी परवा करता है वो आपके साथ चलेगा। बड़ी शिद्दत से निभाओ अपना करिदार सिंदगी में कि परदा गिनने के बाद दी तालियां बचती रहें। हर पल, हर लमहा, खुशी ढूंडो जिन्दगी बहुत ही छोटी है। जीने की वजा ढूंडो। जातर बाते आपकी विख्षा के अनुसार होने की वज़े से आत्म विश्वास बना रहेगा आपका। परिवार से जुड़ी भावनात पक तकलिफ को दूर करने का प्रयास चारी रहेगा। और आप इसमें काफी हद तक सफल भी हो पाएंगे। साथ में सितारे ये भी कहते हैं आपके बारे में कि ओफिस में सहकर्मियों के जरीए टांक चाय की शिकार भी हो सकते हैं। और ससुराल पक्ष से खींचर दानी भी हो सकती है। किसी भी बात की त्वरित प्रतिक्रियन ना रहा है तो फोरन आपको उसका उत्तर नहीं देना है जवाब नहीं देना है बलकि आपको पहले सूच विचार कर लेना चाहिए। अगर कोई स्थान परिवतन करने का विचार बना रहा है तो समय बहुत ही बढ़िया लग रहा है। यह समय के रहों किसिती और भागिय आपके पक्ष में रहते नजर आ रहे हैं जो की पहतरिन योग है। आपका प्रैक्टिकल होकर फैसला लेना आपके लिए बहुत ही फायदमन साबित होगा। और आपके अंदर भरपूर्व आत्मविश्वास को यह आत्मबल भी बना देगा। लेकिन आपका बहुत जादा स्वार्थी होना भी आपके आपको अपने निजीक की सबंदों से दूर भी कर सकता है। इसलिए ज़रा स्वार्थी मत बनिएगा उधार बनिए दिल के। आपने रिष्टों को भी संभाल कर रखने की जरूरत है आपको। इस समय के इसे भी प्रकार का पैसो से लेन दिन जो हैं करते समय आपको सावधानी बरतरी होगे। क्योंकि नुकसान होने के शंग का नजर आ रही है आपकी। अगर आप पैसो का लेन दिन उधार वगरा नहीं करते हैं तो जाधा बैटर है यह मेरी आपसी परसंस लाए। तो अगर आप यह करेंगे तो बहुत इच्छे रहेंगे। काम का बोज और मांसिक दना दोनों बढ़ने की वज़े से आपकी जो काम करने की स्वीर है वो थोड़ी हलकी हो सकती है, कम हो सकती है। आज आपके जो मित्रें उनके परिवार में किसी का साथ नाम मिलना आपको भावनात्मा ग्रूप से उदास बना सकता है। आज आपको अपने मित्रें की चिंता हो सकती है। कभी कभी आपकी अनुचाय जिद याने की अनुचाय जुजद है उसकी वज़े से घर में तनाव भरा महौल जो है वो बन सकता है। आज बच्चे बहुत जिद करते नजर आएंगे। साथ ही में घर के किसी वरिष्ट रेक्ति की आगया के उलट कारे करना उनको नराज कर सकता है। यह समय खर्चों की दिखता रहेगी इसलिए अपने जरूरतों पर जरांकुछ लगा कर रखे। जितना समान जरूरी है उतने ही चीज़े करी दें वरना आपकी जो जेब है वो कुछ जादा ही टाइट हो सकती है। तो इस बात का ध्यान लखेगा। आप आगे बढ़ते और बात करते हैं आज की बिजनेस और करेड की बारे में। तो बिजनेस और करेड में सिधारे कहते हैं कि विसाय से रिलेटिट कोई भी काम करने से पहले किसी एक्सपर्ट वेक्ति के राय लेना बहुत ही जादा इंपॉटन है। बजर्गों की राय लेना भी बहुत ही बढ़िया है वो भी इच्छा रहेगा क्योंकि आपको आज फैसला लेने में कुछ अस्मन जासी हो रही है तो आपको उन्हें से राय लेने चाहिए जो इन चीजों से निकल चुके हैं या फिर एक्सपर्ट हो जिनोंने खुद एक्स बजर्टन जैसे सुचना भी अगर आप सुनना चाहते हैं तो यकीन माने आपको वो सुचना जरूर मिलेगी आपका जो ट्रांसफर है वो हो सकता है यज़े के साथ ही आज जो वेपार में जो है थोड़ी बहुत गती धीमी की कारण आप जोड़े सुस्त वगारा भी हो सकत हैं बस आपको सुस्त नहीं हो रहा है बाकी सब कुछ ठीक रहेगा काम ये विवस्ता स्तापित करने के लिए आपको बहुत ही ज़दा मेहनत करने पड़े की जो कि बहुत ही जरूरी है यज़े के साथ ये मशिनरी और लोहे से रिलेटिड अगर आपका काम है काम करते हैं त इसमें मार्केटिंग और बाहर के समपर्क सूत्रों को और भी ज़्यादा गहरा और मजबूत बना कर रखना होगा इसमें आपकी भलाई और फाइदा मंध होगा आपका नौकरी बेशा व्यक्तियों की भी अब अपने क्षेतर में स्थितिय मजबूत होती चली जाएगी द अब आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं लव लाइफ की और तो लव लाइफ कहती है कि प्रेम समंदों से जरह दूरी बना कर रखे आपके साथ किसी प्रकार का धोका हो सकता है विवाहास से रिलेटिड अगर आपका को कोई प्रेम समंद है तो आपके लिए आज परिशान तो ज़र दिहान रखेगा वनापकी मिज़ों हो सकती है साथी में आपके हर फैसले में पार्टनर आपका बखूब भी साथ देगा आपकी भावनाओं को समझना पार्टने के लिए थोड़ा बहुत जो है मुश्किल हो सकती है पती पतने के बीच काफी रोमांटिक समंद रहेंगे दोस्तों के साथ भी आप खूमने फिर्णे में वक्त जोई स्पेंट कर पाएंगे और रहाँ जादा खर्च भी होता नजर आएगा आपको वाकि जो है लव लाइफ बढ़िया रहेगे स्वास्त के स्वास्त का काम करने की वज़़ी सीशीश्या विमारी से आपको यह सब्चीशे हो रही है इसलिए आपको नींद परौपा लेनी चाहिए STT की वज़े से अपच और उल्टी जैसी समस्याएं आपको तकलिव दे सकती हैं ध्यान रखेगा बाकि जो पुराने विमारे से जूज रही तो उनमें सुधार होता नजर आएगा अपने स्वास्ते का आपको खुद ध्यान रखना है और हाँ मुत्रसबंदी इंफेक्शन या कहीं सूजन जैसी समस्या लग रही है तो फौरान आपको इसका आयरुवेदी के लाज करवाना चाहिए आपको जल्दे ही जिप किसके अच्छे नतीजे देखने को मिल सकते है तो चरिए बागे बढ़ते और अरंत में बात करते हैं आज के विशेश उपाई के बारे में तो अज आपके लिए विशेश उपाई ये रहेगा कि आज आपको जो है घर में अगर आपके कोई रुकी कोई घड़ी है और इसको ठीक करवा लिए जी अगर ठीक नहीं होती है तो इसको जो है बाहर फैंक दीजिए तो आपके लिए बैटर रहेगा तो आप अगर ऐसा करते हैं तो आर्थिक स्थिते में बहुत इच्छा सुधार होता नजर आएगा तो दोस्त अगर आपको वीडियो अच्छे लगे हो तो लाइक करें शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलेगा धन्यवार